हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी थर्ड अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IDBI Bank के बारे में। देखिए, IDBI Bank का शेयर इक्यावन रुपीस के आसपास ट्रेड कर रहा है और यहाँ पर तीन परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली थी आखिरी ट्रेडिंग सेशन में। और देखा जाए तो बीच में एक अच्छी रफ्तार भी पकड़ी थी इसने, और जो तेज़ी की वजह सिंपल सी है, इसकी प्राइवेटाइजेशन होने वाली है इस बैंक की, कोई बड़ा बायर आने वाला है और बीच-बीच में कुछ खबरें उठती रहती है और उस खबरों की वजह से बाज़ार गर्म रहता है IDBI Bank के शेयर का, और शेयर बढ़ता भी है और जब खबर नहीं आती है वापस गिरता भी है। तो वीडियो में हम बातचीत करेंगे IDBI Bank के बारे में कि इक्यावन रुपीज़ का ये शेयर क्या वाकई में अट्रैक्टिव है या फिर जो तेज़ी आई है वो टेम्पररी है। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो इक्यावन रुपीज़ का शेयर है IDBI Bank का, और देखिए बैंकिंग सेक्टर जो है ना वो इस साल काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहने वाला है, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों ही वजहों में। और IDBI Bank का शेयर भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहेगा अपने प्राइवेटाइजेशन को लेकर, और इस साल तो भैया वो कंप्लीट हो जाएगा। पिछले तीन सालों से प्राइवेटाइजेशन का लॉलीपॉप लटक रहा है इसके ऊपर और डिले होता जा रहा है, लेकिन इस बार बोला गया है कि देखो भैया बिड हमने मंगवा ली है, कुछ बिड्स आई है जिसको हम इवैल्यूएट भी करेंगे और देखते हैं क्या होता है। जहाँ तक बात करें पिछले एक महीने की, तो तेज़ी आई थी, आठ परसेंट की तेज़ी थी। आप खुद देखिए तैंतालीस से शेयर चला गया सीधा तिरेपन पर थी। और वजह पता है क्या थी? खबर ये निकल कर आई थी जब ये एक दिन में इतना बड़ा मूव आया था सैंतालीस से इक्यावन का, तब खबर ये आई थी यहाँ पर कि कोटक महिंद्रा बैंक भी एक बिडर के तौर पर है। अगेन ये सिर्फ खबर थी, ठीक है, इसको कंफर्म न माना जाए। अभी कोई भी खबर आती है आईडीबीआई को लेकर, आपको आने वाले दौर में भी कई सारी अ, ऐसी खबरें सुनने को मिलेगी कि इसने बीट कर दिया, उसने बीट कर दिया। जब तक ऑफिशियल कंफर्मेशन ना हो तब तक चीज़ों को सही मत मान लेना। तो ये हुआ भी ऐसा, शेयर में तेज़ी बनी लेकिन बाद में गिरावट भी देखने को मिल रही है। पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो तेरह से चौदह परसेंट की तेज़ी है। जब भी खबर आती है ना इसकी प्राइवेटाइजेशन को लेकर, जब शुरुआत हुई बिड्स वगैरह मंगवाने की, शेयर तीस रुपये से चला गया सीधा साठ के करीब, वापस गिरकर आ गया था ये, कहाँ से वापस गिरकर ये आ गया था वापस पैंतालीस पर, फिर तेज़ी पकड़ी है इसने, फिर से चर्चा शुरू हो चुकी है कि बहुत जल्दी चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी। और पाँच साल का ग्राफ देख लो तो परफॉर्मेंस नहीं है, चौबीस परसेंट की गिरावट है। जब भी तेज़ी आई है गिरावट आई, और तेज़ी जो आई है दो हज़ार बीस के बाद वो हमेशा तब आई है जब प्राइवेटाइजेशन को लेकर चर्चा शुरू हुई है, जब प्राइवेटाइजेशन को लेकर कोई खबर आई है, न्यूज़ आई है, शेयर भागता चला गया, वापस कोई न्यूज़ नहीं आई, वापस गिर गया, वापस प्राइवेटाइजेशन की खबर आई, वापस भाग गया, वापस कोई न्यूज़ नहीं आई, वापस गिर गया। तो अभी जो तेज़ी आई थी अभी वापस गिरावट आ रही है, और अभी सब कुछ डिपेंड करेगा कि कितनी जल्दी खबर आती है और कौन खरीदता है।
अगर खरीदार करने वाला कोई बड़ा ग्रुप निकल कर आ गया तो ये बहुत अच्छी बात होगी, लेकिन अगर मान लो कि कोई बड़ा बिडर नहीं मिला या फिर कोई छोटा ग्रुप यहाँ पर रहा तो एक अच्छी तरीके से इसको नहीं काउंट किया जाएगा। IDBI Bank अगर हम बात करने जाए तो यहाँ पर वॉल्यूम्स अच्छे हैं, 47 लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम देखने को मिल रहे हैं। इतना ही नहीं, बैंक की अगर हम बात करें तो 100% लोग according to money control user कह रहे हैं होल्ड करो, खरीदारी की भी कोई, कोई नहीं बोल रहा है, ना ही कोई बेचने की बात कर रहा है। मेरी भी सही रिकमेंडेशन है, मैं होल्ड की बात करूंगा, मैं बाइंग की बात अभी नहीं करूंगा, ना ही मैं बेचने की बात करूंगा, क्योंकि देखो अभी सब कुछ डिपेंड करता है कौन आएगा, कौन खरीदेगा। और जहाँ तक बात करें हम यहाँ पर इनके रेवेन्यू की, तो ये लगातार गिर रहा है रेवेन्यू, लगातार गिरा है इनका रेवेन्यू। और प्रॉफिट अगर आप देखो तो वो बढ़ना शुरू हो चुका है। पिछले दो सालों में प्रॉफिट बढ़े हैं, जबकि इससे पहले ये वो बैंक था जो एनुअली 10 से पंद्रह हज़ार करोड़ का लॉस कर रहा था। जहाँ तक बात करें इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स भी बहुत जल्दी आने वाले हैं। 29 अप्रैल को इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स आने वाले हैं, एक हफ्ते बाद। आज 23 तारीख हुई है और क्वार्टरली रिजल्ट्स अगले हफ्ते आने वाले हैं। और बहुत बड़ी बात है ये कि कैसे नतीजे शो करते हैं। और देखो इस बार एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है इनसे, क्योंकि अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ क्वार्टर में रेवेन्यू में धीरे धीरे ही सही लेकिन तेज़ी आई है। लास्ट क्वार्टर में 6150 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू रहा और प्रॉफिट तो और भी शानदार था 945 करोड़। तो एक्सपेक्टेशन अब बढ़ चुकी है इनसे। अभी एटलीस्ट इनको मार्च क्वार्टर में जब जो, जो इनके रिजल्ट्स आएंगे 1000 करोड़ का प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा इनको। अगर नहीं दिखा पाते हैं, कम आएगा प्रॉफिट भी, अगर मान लो 700-800 का भी प्रॉफिट आएगा तो भी उतना पॉजिटिव ये मार्केट रिएक्ट नहीं करेगा उसको हिसाब से। तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखिए, डेफिनेटली यहाँ पर नतीजे जो है उससे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें टिकी हुई है और अगर उस तरीके से नहीं आते हैं तो चीज़ें सही नहीं रहेगी इनके लिए। अगर कंपनी के पी रेशियो की अगर हम बात करें तो 17 का पी रेशियो है, सेक्टर पी 21 का है, सस्ता कह सकते हो लेकिन फिर भी उतना सस्ता नहीं है ये। और जहां तक देखा जाए कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है। रीज़न सिंपल है कि भैया अनसर्टेनिटी यहाँ पर बनी हुई है और जहाँ पर अनसर्टेनिटी होती है लोग रिस्क लेने से थोड़ा बहुत कतराते हैं, डरते हैं। और जहाँ तक मैं बात करूँ इसको लेकर कि देखो अभी सब कुछ डिपेंड करेगा कि कौन आएगा, कौन खरीदेगा, किस प्राइस पे जाएगा, बिडर मिलेगा भी कि नहीं। जहाँ तक प्रमोटर की बात करें तो 94.71% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है। प्रमोटर में यहाँ पर एलआईसी और गवर्नमेंट दोनों की मिला जुला कर है ये। 0.01% म्यूचुअल फंड, देखा जाए तो म्यूचुअल फंड के पास पहले भी इतनी ही थी, अभी भी इतनी है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने हल्की सी बिकवाली करी है, 0.19% से अपनी होल्डिंग घटाकर 0.17 पर लेकर आ गए, लेकिन एफआईएल्स ने बहुत बड़ी खरीदारी करी, 0.06% से ये 0.22 पर आ गए।
रिटेल और अदर्स की अगर हम बात करें तो 5.04% से ये घटकर 4.89 पर आ चुका है, मतलब जो खरीदारी हुई है वो एफ आई की तरफ से हुई है। डोमेस्टिक ने हल्की सी बिकवाली करी, म्यूचुअल फंड वैसे भी बहुत कम क्वांटिटी में है, उतने ही है। और बाकी बहुत बड़ा एक चंक है वो कह सकते हो कि एल आई सी और गवर्नमेंट यहाँ पर लेकर बैठी हुई है। बिडर्स ढूंढ रहे हैं, ये तकरीबन 60% से भी ज़्यादा की क्वांटिटी बेचने का प्लान है और बाकी की भी ये लोग ग्रेजुअली धीरे धीरे करके बेचेंगे, लेकिन पहले कोई बिडर्स मिलना चाहिए। देखो बैंकिंग सेक्टर में जिस तरीके के क्राइसिस हमने यूएस में देखे हुए हैं उसको देखकर एक चीज़ तो क्लियर है कि अभी IDBI Bank में पैसा लगाने के लिए इतनी जल्दी बिडर मिलना मुझे थोड़ा लगता है कि थोड़ा सा मुश्किल होगा। और दूसरी बात होगी वैल्यूएशन के हिसाब से कि वैल्यूएशन जो इनका लगाया गया था वो आज से 2-3 साल पहले वाला वैल्यूएशन लगाया गया था कि इस प्राइस पे हम बेचेंगे, बिड लेकर आएंगे, लंबे समय से वो, वो डीले हो रहा है, ठीक है। तो उस प्राइस पर कितने लोग खरीदने आते हैं वो भी देखना रहेगा यहाँ पर। लेकिन अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा कि IDBI Bank देखो अच्छा बैंक ज़रूर है, धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रहा है, लेकिन अभी इनको इस तरीके से ग्रेजुअली प्रोग्रेस दिखाना पड़ेगा। अगर किसी एक क्वार्टर में भी ये प्रोग्रेस नहीं दिखा पाए तो नेगेटिव चीज़ हो जाएगी इनके लिए। और जहाँ तक बात है बहुत कुछ डिपेंड करेगा कौन खरीदता है, तो अभी के लिए खरीदारी करिए, बने रहिए। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मुझे लगता है कि यहाँ से थोड़ा बहुत करेक्शन यहाँ पर बनना चाहिए। मैं मान के चल रहा हूँ कि दोबारा से ये 40 से 45 की रेंज में जाना चाहिए और जो बाइंग के मौके वो शायद उस रेंज पर हो सकते हैं, ये मेरा मानना है, ठीक है, कि वहाँ पर शायद हो सकते हैं। और बाकी बहुत कुछ डिपेंड करेगा कौन खरीदेगा। अगर मान लो कोई अच्छा प्लेयर आ गया तो वहाँ से एक अच्छा मूव भी आएगा, लेकिन कोई अच्छा प्लेयर नहीं आया तो 40 से नीचे भी जा सकता है ये, या फिर डीले हुआ, प्रोसेस डीले हो गया, ठीक है, कि वो अभी बोला कि चलो कोई अच्छी बीड नहीं आई है, हम थोड़ा और, और डिले कर रहे हैं, हम थोड़ा सा और डेडलाइन को बढ़ा दे रहे हैं। डेडलाइन बढ़ाने का मतलब सिंपल सी बात है कि उनको कोई अच्छा बड़ा बीडर्स मिला नहीं है, तो उसको भी एक नेगेटिव के तौर पर कंसिडर किया जाएगा। तो IDBI Bank यही कहूँगा, रिस्की ज़रूर है ये, लेकिन अगर कोई अच्छा प्लेयर आता है तो शायद उस रिस्क को आप वर्थ काउंट कर सकते हो, लेकिन अगर नहीं आता तो भैया हालत थोड़ी सी ख़राब भी हो सकती है। तो अगेन खरीदारी करिए, बने रहिए, लेकिन चीज़ें अनसर्टन है। न्यूज़ के आधार पर जाके खरीदारी मत करने लग जाइएगा कि कोई न्यूज़ आ गई कि भैया ये खरीद रहा है, कोटक खरीद रहा है, ये खरीद रहा है। कंफर्म करिए पहले कि न्यूज़ सही है कि नहीं। पता चला कि उस न्यूज़ के चलते जब मूव आ गया, आपने खरीदारी कर ली, बाद में वो न्यूज़ का कोई अता पता नहीं, वापस शेयर गिर गया और आप कह रहे हो कि मेरा पैसा डूब रहा है, तो वो मत करिएगा यहाँ पर। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IDBI Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.